विमल बहुत परेशान था, उसे समझ में नहीं आ रहा था कि वो इस परिस्थिती से कैसे निबटे। वो अपनी मां को बहुत चाहता था किंतु उसकी पत्मी और बच्चे उसकी मां से बहुत दूर भागते थे, क्योंकि उसकी मां की एक आंक नहीं थी, साथ ही उसकी कमर भी 90 पर जुकी थी, वैसे वो अपना काम सब खुद कर लेती है, किंतु फिर भी वो उसकी पत्मी और बच्चों के लिए हमेशा खटकती है, दादी, आप उपर के कमरे में जाओ, मेरे दोस्ता रहे है, विमल के बेटे अखिल ने बड़े बेरुखी से कहा, पर बेटा, मैं तो यहां बहुत दूर बैठी हूँ, विमल की मा ने बहुत प्यार से कहा, नहीं, आप उनके सामने मत रहो, वो मुझे चिराते हैं, अखिल ने जोर से डागते हुए कहा, क्या हुआ अखिल के उचिला रहे हो, विमल की पत्मी कामनी ने किचन से ही आवाज लगाए, देखो ना मा, ये दाधी यही ड्राइंग रूम में बैठी हैं और मेरे दोस्ता रहे हैं, अखिल ने शिकायत भरे लहजे में कहा, मा जी, आप उपर चली जाओ, क्यों हम लोगों को लजवाती हो, कामनी ने बेटे का पक्ष लेते हुए कहा, बेचारी सरस्वती चुपचा पुतकर ज उसे कष्ट हो रहा था कि उसकी मा को अपमानित होना पर रहा है किन्तु वो असहाय था, अगर वो कुछ कहता है तो पत्नी और बच्चे उसका विरोध करने लगते हैं, दूसरे उनके तर्पी सही लगते हैं, चुन कि वो एक प्रशासने का दिकारी था, उसका सामाजिक स्त पत्नी आई थी, मा जी अपनी देशी धुन्धारा में उनसे मिली, मुझे बहुत शर्मा रही थी बताते हुए कि ये मेरी सास है, मैंने कह दिया कि दूर की रिष्टेदार है, इलाज कराने आई हैं, विमल को रोना आ गया किन्तु फिर भी वर चुप रहा, उसे समझ में न विवार और सामाजिक स्तर पर जीने की प्रतिबधता थी तो दूसरी ओर मा, आखिर मा से अपने बेटे की ये हालत नहीं देखी गई, एक दिन उसने अपने बेटे से कहा, विमल बहुत दिन हो गए हैं, मैं अपने गाउव जाना चाहती हूँ, मुझे वहां पहुचा दो, मेरा यहां मन नहीं ला रहा, किन्तु मा वहां तो कोई नहीं है, तुम्हारी देखभाल कौन करेगा, विमल ने आश्चरिय से पूछा, अरे, सब गाउव वाले तो हैं और वो तुम्हारे मामा जी तो उसी गाउव में रहते हैं और फिर हम सारी व्यवस्थाई कर आएंगे न, कामनी को तो जैसे मन की मुराद मिल गई हो, हाँ बेटा, बहु सही कह रही है, सरस्वती ने लंबी सांस लेते हुए कहा, विमल जानता था कि गाउव में मा की देखभाल करने वाला कोई नहीं है लेकिन अपनी पत्नी की जिद के कारण वो अपनी मा को गाउव छोड़न जो अमेरिका में रहते थे, आने वाले थे, जब विमल बहुत छोटा था, उसके पिता जीवित थी तब वो भारत आये थे और उसके बाद वो अब भारत आने वाले थे, पूरा परिवार और आसपलोस बहुत उत्साहित था, अमेरिका से विमल के डॉक्टर, चाचा आ रहे थे, डॉक्टर, रमेश ने जैसे ही घर में कदम रखा, सबने मिलकर बहुत उत्साहित से उनका स्वागत किया, क्यों विमल भाभी नहीं देख रही, कहा है, डॉक्टर, रमेश ने उत्सुकता पूर्वक पूछा, जी वो गाव में रहती है, यहां उनका मन नहीं लगा, का पूसरे दिन सभी लोग गाव के घर में पहुचे, देखा कि सरस्वती को बहुत तेज बुखार है और वो पलन पर असहाय पड़ी है, डॉक्टर, रमेश दोड़कर सरस्वती के पास गए, उनके पैर छूकर रोने लगे, सरस्वती की यह हालत उनकी कल्पना से परे थी, व खुद गाव आई थी, सरस्वती ने अपने बेटे का बचाव किया,